सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन का जो टॉपिक है इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी और करंट अफेयर्स, इनसे संबंधित टॉपिक है आज का। पर्यावरणीय प्रभाव आकलन, जो इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट है, उसमें कुछ हाल में संशोधन हुए हैं नियमों में। यहाँ से प्रश्न जरूर आएँगे, तो अति संभावित प्रश्नों पर डिस्कशन होता है। आज का ये टॉपिक है, थोड़ा सा लंबा है, तो आज एक ही टॉपिक डिस्कस करेंगे। अगर पर्यावरण प्रभाव आकलन का व्यवहारिक रूप से तात्पर्य समझें तो इसका तात्पर्य यही है कि तमाम जो विकास परियोजनाएँ होती हैं, कई बार वो काफ़ी घातक हो जाती हैं, न सिर्फ पर्यावरण के लिए बल्कि कभी-कभी आपदा का भी कारण बनती हैं। तो ऐसे में पर्यावरणीय प्रभाव आकलन उन जोखिमों को कम करने का एक साधन है। इसमें क्या किया जाता है कि विकास परियोजनाओं को लगाने के पहले उनको मंजूरी देने की एक प्रक्रिया अपनाई जाती है। उसमें आकलन किया जाता है कि इससे पर्यावरण को कितना नुकसान हो सकता है। अगर उस नुकसान की भरपाई करने का कोई तरीका है ताकि उसको समझाया जा सके, तकनीकी कोई नई अपनाई जा सकती है जिससे जो प्रभाव पड़ने वाला है, दुष्प्रभाव पड़ने वाला है, उसको कम किया जा सके, इसको कम करने में मदद मिल सकती है। तीसरा, उस परियोजनाओं के बारे में फिर से अर्थात पुनर्विचार किया जा सकता है और अगर ज़्यादा जोखिम है तो उसको मना किया जा सकता है। तो ये इसका उद्देश्य होता है। भारत में अगर हम बात करें, देखिए सबसे पहले पर्यावरण प्रभाव आकलन यूएसए में शुरू किया गया था, लेकिन भारत में इसका इतिहास बहुत पुराना नहीं है। पर्यावरण प्रभाव आकलन भारत में इसकी आवश्यकता सबसे पहले अगर महसूस हुई तो 1976-77 में। कब? जब योजना आयोग, जो वर्तमान में जिसको आप नीति आयोग के रूप में जानते हैं, तत्कालीन योजना आयोग जो था, उसने भारत सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग को जो नदी घाटी परियोजनाएँ थीं उनकी पर्यावरणीय दृष्टि से, एनवायरनमेंट की दृष्टि से जाँच करने को कहा। तो यहाँ से पर्यावरणीय प्रभाव आकलन का इतिहास शुरू होता है भारत का। इसके बाद भारत में पहली बार पर्यावरण प्रभाव आकलन अधिसूचना जारी हुई उन्नीस सौ चौरानवे में। उस समय जो पर्यावरण एवं वन मंत्रालय था, जिसको वर्तमान में आप पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के नाम से जानते हैं, ये जो अधिसूचना थी उसमें काफ़ी बातें थीं। अनुसूची वन में काफ़ी सूचीबद्ध किए गए थे नियम, इसके लिए प्रक्रियाएँ। इसको जो है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो उन्नीस सौ छियासी छाता अधिनियम जिसको कहते हैं, जिसके तहत तमाम नियम हैं वो आते हैं, इसके अंतर्गत इसको वैधानिक अर्थात विधिक समर्थन दे दिया गया था, अर्थात इसको पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत लाया गया था। इसके बाद पर्यावरण प्रभाव आकलन जो है अधिसूचना में 2006 में कुछ परिवर्तन हुए, कुछ संशोधन हुए।
और अब 2020 वाली जो अधिसूचना थी, जो संशोधन की थी, उसमें परिवर्तन हुआ है। क्या परिवर्तन हुआ है, आइए देखते हैं। तो हाल ही में मसौदा 2020 में लाया गया था, परिवर्तन अब हुआ है, ये ध्यान रखिएगा, इसलिए मैं 2020 कह रहा हूँ। तो हाल ही में पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा पर्यावरणीय प्रभाव आकलन नियमों में संशोधनों को अधिसूचित किया गया है। जो अधिसूचित परिवर्तन है क्या क्या है, बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। सामरिक और रक्षा महत्व की राजमार्ग परियोजनाओं को छूट दी गई है इसमें, अर्थात पर्यावरणीय प्रभाव आकलन इनका नहीं किया जाएगा। और इसके लिए भी क्या शर्त है, तो नियंत्रण रेखा से 100 किलोमीटर के भीतर किसी भी परियोजना को अन्य स्थानों के अलावा निर्माण से पहले पर्यावरण मंजूरी हासिल करने से छूट दी जाएगी। कहां पर? लाइन ऑफ कंट्रोल से 100 किलोमीटर के भीतर, ये याद रखिएगा। तो इस तरह से अगर हम देखें तो यह प्रावधान, इसका प्रभाव क्या पड़ेगा? जो विवादास्पद चार धाम परियोजना है, केदारनाथ, बद्रीनाथ, यमुनोत्री और गंगोत्री, इनको जोड़ने का निर्माण के लिए हरित मंजूरी की आवश्यकता को ये दूर कर देगा, ईआईए की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा ताप विद्युत संयंत्रों को भी इसमें छूट दी गई है। तो बायोमास अथवा 15 प्रतिशत तक गैर खतरनाक नगर पालिका ठोस अपशिष्टों जैसे कोयला, लिग्नाइट या पेट्रोलियम उत्पादों पर आधारित 15 मेगावाट तक के थर्मल पावर प्लांट को भी इसमें छूट दी गई है। ध्यान रखिएगा, सभी ताप विद्युत संयंत्रों को नहीं, केवल 15 मेगावाट तक के। विशेष रूप से मत्स्यन संबंधी गतिविधियों में संलग्न और छोटे मछुआरों की जरूरतों को पूरा करने वाले बंदरगाहों को भी पर्यावरण मंजूरी से छूट दी जाएगी, ऐसे बंदरगाहों का अगर निर्माण हो रहा है। छूट दी जाने वाली अन्य परियोजनाओं में टोल वे टोल प्लाजा जिन्हें टोल संग्रह बूथों की स्थापना के लिए अधिक चौड़ाई की आवश्यकता होती है तथा हवाई अड्डे के मौजूदा क्षेत्र में वृद्धि किए बगैर जो मौजूदा हवाई अड्डे हैं उसमें विस्तार गतिविधियों को शामिल किया गया है। बार बार इनको ईआईए लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। भारत में विकासात्मक परियोजनाओं के लिए पर्यावरणीय प्रभाव आकलन का क्या महत्व है, तो शुरू में हमने चर्चा की थोड़ी सी। परियोजना के पर्यावरणीय और सामाजिक आर्थिक प्रभाव से सभी हितधारकों को अवगत कराना, क्योंकि इसमें ईआईए की जो प्रक्रिया है, इसमें जो जनमानस है वहाँ का, उसकी भागीदारी भी कहीं ना कहीं रहती है, इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि वो अवगत हो जाते हैं इस तरह के किसी भी प्रभाव से क्या प्रभाव पड़ेगा, इसका पहले से ही उनको पता रहता है। नीतिगत निर्णयों के लिए आधार को सुगम बनाना, तो पर्यावरणीय प्रभाव आकलन परियोजना के कार्यान्वयन से पहले इसका प्रभाव आकलन प्रदान करता है।
विकासात्मक परियोजनाओं के प्रतिकूल प्रभाव को खत्म करने या कम करने में मदद करता है। अगर कोई प्रतिकूल प्रभाव है, पहले से ही उसकी जानकारी हो गई, तो जब वो विकास कार्य हो रहा होगा तो इस बात का विशेष ध्यान रखा जाएगा जो खतरे हैं। अगर बिना आकलन के विकास कार्य हो रहे हैं तो पता चला कि तबाही मच गई, ठीक है, तैयारी कुछ नहीं है। पर्यावरणीय प्रभाव आकलन विकास योजना में शमन रणनीतियों के अनुकूलन को प्रोत्साहित करता है। जो शमन रणनीतियां हैं वो बनाई जा सकती हैं जिस तरह का खतरा होगा। पर्यावरणीय प्रभाव आकलन वैकल्पिक सुरक्षित परियोजना डिजाइन और विधियों का सुझाव देकर पर्यावरण की जैव विविधता की रक्षा करता है, पर्यावरण और जैव विविधता की रक्षा करता है। इसके अलावा तकनीकी मुद्दों को सरल करता है। ई आई ए गैर तकनीकी आम जनता के लिए एक पर्यावरण प्रबंधन योजना और सारांश तैयार करता है, जिसमें जन भागीदारी और जो प्रशासन है उसकी भागीदारी दोनों समन्वय से काम कर सकते हैं। अगर कोई ऐसा खतरा होता है, तैयारी पहले से रहेगी, पता रहेगा किस तरह का खतरा और किस स्तर का रह सकता है, क्योंकि सारी बातें ई आई ए में पहले ही ये आकलित कर ली जाती हैं, तो लोग तैयार रहेंगे, ठीक है। अचानक अफरा तफरी नहीं मचेगी और बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, या नुकसान खत्म हो जाएगा या तो बहुत कम होगा, एकदम माइनर लेवल पे होगा। इसके अलावा प्रस्तावित परियोजनाओं द्वारा पर्यावरण पर प्रभाव के स्तर को रिकॉर्ड करना और रेटिंग करना उसकी। पर्यावरणीय प्रभाव आकलन के बारे में अगर बात करें तो पर्यावरणीय प्रभाव आकलन सतत विकास के लिए प्राकृतिक संसाधनों के इष्टतम उपयोग को सुनिश्चित करने के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण है। इसका उद्देश्य प्रस्तावित परियोजना के पर्यावरण पर पड़ने वाले संभावित प्रभाव की पहचान, जांच, आकलन और मूल्यांकन करना है। भारत में पहली बार ई आई ए जो पर्यावरण प्रभाव आकलन है मानदंडों को वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत अधिसूचित किया गया था। पहले हमने चर्चा की अभी। इसके तहत प्राकृतिक संसाधनों तक पहुंच, उपयोग और प्रभावित गतिविधियों को विनियमित करने के लिए कानूनी ढांचा स्थापित किया गया। उस समय से पूर्व पर्यावरणीय मंजूरी प्राप्त करने के लिए हर विकास परियोजना को ई आई ए प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। देखिए, इसका एक ड्रॉबैक भी है कि कई अच्छी परियोजनाएं ई आई ए के कारण ही पूर्ण नहीं हो पाई, ठीक है। इससे और बाद में उनको अंततः उन परियोजनाओं को मंजूरी मिली, ऐसी बात नहीं, लेकिन लेट होने से क्या होगा, विकास बाधित होता है। तो इसलिए ई आई ए का एक संतुलित ढांचा होना चाहिए। ई आई ए जरूरी है पर्यावरण की रक्षा के लिए, बचाव के लिए, पर्यावरण को कम से कम नुकसान हो या न हो नुकसान उसके लिए, और लोगों की जान माल की रक्षा के लिए, आर्थिक जो सुरक्षा है उसके लिए ज़रूरी है, लेकिन फिर भी आर्थिक विकास के लिए जो परियोजनाएँ हैं, विकास परियोजनाएँ, वो भी महत्वपूर्ण हैं। इसलिए संतुलित एक ढांचा होना चाहिए। ऐसा ना हो कि ई के चक्कर में कोई अच्छी परियोजनाएँ 20-25 साल लेट हो जाएँ। इससे हम विकास के राह में पीछे भी जा सकते हैं। यही कारण है कि बार बार इस मसौदे में परिवर्तन संशोधन हो रहे हैं। ई आई अधिसूचना उन्नीस सौ चौरानवे को वर्ष 2006 में संशोधित करके एक नया पर्यावरणीय प्रभाव आकलन मसौदा जारी किया गया। पर्यावरण प्रभाव आकलन अधिसूचना 2020 के मसौदे में विवादास्पद प्रावधान क्या है, जिस पर विवाद है, ध्यान रखिएगा। तो मसौदा अधिसूचना के अनुच्छेद चौदह दो और 26 के तहत रसायन उत्पादन और पेट्रोलियम उत्पाद, भवन निर्माण और क्षेत्र विकास, अंतर्देशीय जलमार्ग और राष्ट्रीय जलमार्ग राजमार्गों का विस्तार या चौड़ीकरण आदि जैसे कई बड़े उद्योगों और परियोजनाओं को पर्यावरण प्रभाव आकलन प्रक्रिया के हिस्से के रूप में सार्वजनिक परामर्श से छूट दी गई है। तो उसमें जो ई आई ए में एक सार्वजनिक परामर्श की जो प्रक्रिया है, कई प्रक्रियाएँ हैं उसमें, कभी ई आई ए की हम प्रक्रिया पर डिस्कस करेंगे, आपको कल ही डिस्कस करेंगे। तो उसमें एक प्रक्रिया लोगों से भी राय लेना, उनका मशवरा लेना है, तो सार्वजनिक परामर्श इसमें छूट दी गई है। मसौदे में केंद्र सरकार द्वारा परियोजनाओं को रणनीतिक श्रेणी में रखे जाने के लिए मानदंडों के संबंध में स्पष्टीकरण नहीं दिया गया है और इसकी कई व्यापक व्याख्याएँ की जा सकती हैं जो कि एक लचीलापन प्रदान कर सकती हैं इस तरह की जो खतरनाक परियोजनाएँ हैं उनको भी। ठीक है, मसौदे में आवश्यक पर्यावरणीय मंजूरी या अनुमति प्राप्त किए बिना देखिए लचीलापन जरूरी है, लेकिन अनावश्यक और गैर जरूरी जो आ, या फिर ज़रूरत से ज़्यादा लचीलापन, कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा ढीला हो जाए, इतना भी ढीला ना हो जाए कि टूट जाए, तो वही हाल है। तो मसौदे में आवश्यक पर्यावरणीय मंजूरी या अनुमति प्राप्त किए बिना शुरू की गई परियोजनाओं के लिए एक कार्येतर अनुमोदन पोस्ट फैक्टो क्लियरेंस का प्रावधान भी किया गया है। मतलब अगर कोई परियोजना बिना ईआईए के संचालित हो रही है, शुरू हो गई है, तो उसको बंद नहीं किया जाएगा, पोस्ट फैक्टो क्लियरेंस की व्यवस्था की गई है। इसके अलावा इसमें सार्वजनिक परामर्श सुनवाई की अवधि घटाकर अधिकतम 40 दिन कर दिया गया है। मसौदे में पर्यावरणीय मंजूरी लेने के लिए किसी आवेदन पर सार्वजनिक सुनवाई के दौरान जनता को अपनी प्रतिक्रियाएँ देने की अवधि जो पहले 30 दिन थी उसको घटाकर 20 दिन कर दिया गया है। खनन परियोजनाओं के लिए पर्यावरणीय मंजूरी वैधता 30 वर्ष से बढ़ाकर 50 वर्ष कर दी गई है तथा नदी घाटी परियोजनाओं के लिए पर्यावरण मंजूरी वैधता 10 वर्ष से बढ़ाकर 15 वर्ष कर दिया गया है, जिससे परियोजनाओं के कारण होने वाले अपरिवर्तनीय पर्यावरणीय, सामाजिक और स्वास्थ्य संबंधी खतरों में वृद्धि होने की संभावना है। तो ये सभी विवाद हैं इस मसौदे में जो परिवर्तन हुआ है उसके साथ। कर्नाटक सरकार द्वारा पश्चिमी घाट में पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील क्षेत्र के मसौदा जो पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील है सेल शील क्षेत्र है, उसके खतरे को देखते हुए इस मसौदा अधिसूचना का विरोध किया जा रहा है। पश्चिमी घाट में पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील क्षेत्र माधव गाडगिल और कस्तूरी रंगन रिपोर्ट द्वारा प्रस्तावित किया गया था। कर्नाटक में 33 प्रतिशत के राष्ट्रीय लक्ष्य के विरुद्ध केवल 20 प्रतिशत ही वन क्षेत्रफल है। ध्यान ध्यातव्य है कि पारिस्थितिकी रूप से काफ़ी संवेदनशील शील क्षेत्र माना जाता है पश्चिमी घाट। काफ़ी जैव विविधता यहाँ पर पाई जाती है। जैव विविधता के हॉट स्पॉट में इसकी गिनती होती है। भारत के चार जो हॉट स्पॉट हैं उसमें सबसे ज़्यादा जैव विविधता वाला यही है, पश्चिमी घाट ही है। लेकिन पश्चिमी घाट में उतने ही खतरे भी हैं, जैसा कि माधव गाडगिल और कस्तूरी रंगन ने अपनी रिपोर्ट में बताया है, कुछ सुझाव दिए हैं। इसी कारण इस मसौदे का जो नया मसौदे है उसका विरोध हो रहा है यहाँ पे। इसके साथ ही हिमालयी जो परिघटनाएँ हो रही हैं, हिमालय की तलहटी में जो क्षेत्र हैं वहाँ पे जो घटनाएँ हो रही हैं तराई आदि क्षेत्रों में, उनसे संबंधित भी एक प्रश्न आ सकता है कि विकास और भक्ति के बीच कैसे संतुलन स्थापित किया जाए। तो संदर्भ क्या है, हिमालयी क्षेत्र ने पिछले कुछ वर्षों में कई प्राकृतिक आपदाएँ देखी हैं जिनमें हजारों लोग मारे गए हैं, और ये हजारों लोग ज़्यादातर जो सैलानी हैं, जो आते हैं भक्ति के लिए या फिर अन्य पर्यटन उद्देश्यों से पिकनिक आदि मनाने आते हैं, अक्सर देखा जाता है कि जो डेथ होती है मैक्सिमम 90% इन्हीं की होती, क्योंकि वे इस क्षेत्र से, जो दुर्गम क्षेत्र है, इससे अनजान होते हैं। तो हिमालय, यही मतलब है कि विकास और भक्ति के बीच संतुलन एक प्रमुख मुद्दा है। बीच में काफ़ी आपने लेख इसमें भी पढ़े होंगे। आइए देखते हैं अगर यहाँ से प्रश्न आ जाए तो आप क्या लिखेंगे। तो हिमालय का धार्मिक महत्व तो है ही। हिमालय में केदार केदारनाथ, बद्रीनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री के मंदिर शहरों के क्षेत्र हैं। ये मंदिर नगर हिमालय चार धाम यात्रा तथा अमरनाथ गुफा मंदिर और वैष्णो मंदिर का जो क्षेत्र है उसका ही एक हिस्सा है। GB Pant National Institute of Himalayan Environment द्वारा जारी भारतीय हिमालयी क्षेत्र में पर्यटन का पर्यावरण आकलन, इस नाम की एक रिपोर्ट के अनुसार पर्यटन की मांग ने भारतीय हिमालयी क्षेत्र पर काफ़ी दबाव बढ़ा दिया है। देखिए, कोई भी राज्य हो, वहाँ पे पर्यटन जितना ज़्यादा होगा उतना ही उसको लाभ होगा, उतना ही अच्छा होगा। अब आपके घर अगर खूब ढेर सारे सैलानी आने लगे अचानक तो आपको अच्छा ना लगेगा, आपका लाभ भी होगा, आर्थिक लाभ भी होगा, लोग आएंगे भी आपके राज्य के बारे में जाने, आपके घर के बारे में जानेंगे भी, आपके बारे में जानेंगे, शोहरत मिलेगी, दौलत मिलेगी, यही दोनों चीज़ें चाहिए व्यक्ति को भौतिक संसार में, दौलत और शोहरत तो दोनों ही मिलेगी। कौन नहीं चाहेगा जनसंख्या बढ़े।
लोगों को कोई परेशानी ना हो यात्रा में, अगर वो दर्शन करने आ रहे हैं कोई परेशानी ना हो, इसके लिए विकास कार्य भी करवाए जाएँगे। जनसंख्या बढ़ेगी तो उनको समायोजित कैसे किया जाए, कुछ लोगों को इस तरफ से निकाल दिया जाए, कुछ लोगों को इस सड़क से निकाल दिया जाए, नहीं यहाँ पर परेशानी होगी चलो यहाँ पर एक पुल बना देते हैं, यहाँ परेशानी होगी चलो यहाँ पर कुछ बना देते हैं, सड़क बना देते हैं। तो इस तरीके से पहले से ही जो असंतुलित क्षेत्र है हिमालय का, भूकंप परायण क्षेत्र जिसको कहा जाता है, भूकंप कभी भी आ सकता है या अन्य आपदाएँ कभी भी आ सकती हैं। ऐसे में यहाँ पर विकास कार्य जो हुए हैं, भक्तों की संख्या में वृद्धि के कारण या पिकनिक मनाने वाले संख्या की संख्या में वृद्धि के कारण, वो एक चुनौती उत्पन्न कर रहे हैं। वहाँ पर आपदाएँ, आपदा ऐसा नहीं वहाँ घटनाएँ परिघटनाएँ तो होती रहती थी, लेकिन अब आपदाएँ आ रही हैं। आपदा मतलब जहाँ पे जान माल का नुकसान हो। देखिए कहीं पर अगर बाढ़ आ रही है और वहाँ पर कोई रह ही नहीं रहा है, निर्जन है, तो वहाँ पर कितनी भी बड़ी बाढ़ आ जाए, आग लग जाए, कुछ भी हो जाए, कोई अगर जान माल का नुकसान नहीं हो रहा है तो उसको आपदा नहीं कहेंगे। आपदा तब कहेंगे जब लोग वहाँ पर आ जाएँ और तब वो घटना हो, तब खतरा उत्पन्न होगा, तब हम उसको आपदा कहेंगे। तो अब आपदाओं का ये रूप जो है ले रही है परिघटनाएँ, इसलिए चिंता का विषय है। तो खतरे क्या हैं? पिछले कुछ दशकों में आंशिक रूप से अधिक गतिशीलता और कनेक्टिविटी के कारण पूजा करने वालों की संख्या में वृद्धि हुई है। अब सड़क बन गई, जो लोग नहीं जाना चाहते थे वो भी जाने लगे। इनको समायोजित करने के लिए किया जाने वाला ढांचागत विकास हिमालयी क्षेत्र, जो कि पहले से ही भूकंप और भूस्खलन की चपेट में है, के नाजुक पारिस्थितिकी संतुलन को नुकसान पहुँचा रहा है। कहाँ के? जो इन क्षेत्रों के नाजुक पारिस्थितिकी संतुलन है उसको नुकसान पहुँचा रहा है। जलवायु परिवर्तन, आपने धमाल मूवी के में एक देखा होगा, गाड़ी लेकर वो सब आते हैं और पुल को बोलते हैं कि इस कोण से जब इस एंगल से हम ले जाएँगे तो हम पार हो जाएँगे, तो पुल ही टूट जाता है। क्यों? बैलेंस गड़बड़ हो जाता है। वो बैलेंस जब तक था तब तक पुल बना हुआ था, लेकिन जैसे ही कार चढ़ाते हैं बैलेंस गड़बड़ हो जाता है, पुल टूट जाता है। तो ये यही हाल है कि जो बैलेंस है प्रकृति का बड़ी मुश्किल से वहाँ बना हुआ है। पहले से ही जनसंख्या वृद्धि तो हो ही रही है, जनसंख्या का पहले से ही दबाव है, लोगों का पहले से ही दबाव है, विकास का पहले से दबाव है, लेकिन जो विकास कार्य हैं उनके बढ़ते चले जाने से, जनसंख्या का दबाव बढ़ते चले जाने से वहाँ की पारिस्थितिकी को काफ़ी नुकसान पहुँच रहा है। वहाँ का जो संतुलन किसी तरीके से बना हुआ है वो अक्सर बिगड़ने लग रहा है, जिससे जान माल का काफ़ी नुकसान हो रहा है और विकास जो ढांचे हैं जिसमें काफ़ी आर्थिक गतिविधियाँ होती हैं लोगों की और काफ़ी अर्थ लगता है ऐसे विकास कार्यों में, वो सभी नष्ट हो जाता है।
बढ़ते तापमान से हिमालय में चट्टानों के गिरने की आवृत्ति बढ़ रही थी, जिससे लोगों के लिए खतरा बढ़ सकता था। राजस्व पर निर्भरता, तो पर्यटन राज्य सरकारों के लिए बहुत आवश्यक राजस्व लाता है, जो कि प्रकृति के संरक्षण के लिए कठिन निर्णय लेने के लिए प्रोत्साहन को कम कर सकता है। इसके अलावा पर्यावरणीय प्रभाव जो पड़ते हैं, प्रदूषण फैलता है, जैव विविधता की हानि होती है, अपशिष्ट उत्पादन, चूँकि इतने सारे लोग जाते हैं तो अपशिष्ट तमाम प्रकार के खाने पीने और निकालने में अपशिष्ट जो उत्पादन होता है वो भी वहीं पर छोड़ कर आते हैं, तो वहाँ की पारिस्थितिकी को काफ़ी इससे जो वहाँ कहा जाता है स्वर्ग है, तो स्वर्ग धीरे धीरे नरक में तब्दील होता जा रहा है। स्थानीय संस्कृति को काफ़ी नुकसान इससे पहुँच रहा है। तो ये सभी मुद्दे हैं, इनका समाधान क्या है? संस्थागत शून्य को हटाना, इंस्टीट्यूशनल जो <clears throat> वैक्यूम है उसको हटाना। इसमें क्या आएगा? पर्यावरण की दृष्टि से संवेदनशील तीर्थ यात्रा के लिए बेहतर नीतियाँ विकसित करना। इसमें उन धार्मिक अभिकर्ताओं के साथ परामर्श शामिल होना चाहिए जो स्थानीय स्तर पर धार्मिक पर्यटन अर्थव्यवस्था के प्रचार और प्रबंधन में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। उनके परामर्श से ही कोई विकास कार्य हो तो ज़्यादा उचित है। संवहनी पर, क्योंकि वहाँ के बैलेंस को, वहाँ के जो प्रकृति है उससे वो काफ़ी अच्छी तरीके से वाकिफ़ रहते हैं। संवहनी पर्यटन के लिए राष्ट्रीय रणनीति, तो पर्यटन मंत्रालय ने इस नीति को संवहनी पर्यटन जैसे कि पर्यावरणीय स्थिरता को बढ़ावा देना, जैव विविधता की रक्षा करना, आर्थिक स्थिरता को बढ़ावा देना आदि के विकास के लिए शुरू किया है। इस रणनीति में वो सारी तकनीकियाँ शामिल हैं जो पर्यावरण को कम से कम जो उसमें असंतुलन व्याप्त हो रहा है उसको संतुलित करने का उपाय करती हैं। स्थानीय ज़रूरतों को पूरा करने के लिए विकास, तो मौजूदा बुनियादी ढांचे का विकास स्थानीय लोगों के लिए उतनी ज़रूरतों को पूरा नहीं करते हैं जितना वे दूसरे राज्यों के लोगों के लिए जो यहाँ पर आते हैं, सॉरी दूसरे राज्यों के लोगों के लिए करते हैं। इससे दूसरे राज्य में है कहीं पुल बन जाता है तो यहाँ पर काफ़ी लोगों को रोज़गार मिल जाता है, लेकिन दुर्गम इलाके हैं वहाँ पर पुल बन जाए तो पर्यटकों को तो इससे फ़ायदा होगा, लेकिन वहाँ के लोगों को वास्तविक रूप से उतना लाभ नहीं मिल पाता है। समुदाय आधारित पर्यटन विकास के साथ साथ संरक्षण को भी सक्षम करेगा। तो न सिर्फ विकास जरूरी है बल्कि संरक्षण भी जरूरी है। तो समुदाय आधारित पर्यटन मतलब जो स्थानीय समुदाय है उसको भी अगर साथ में लिया जाए, उनके सहयोग को लिया जाए, तो निश्चित रूप से जो प्रभाव है, दुष्प्रभाव है, इसको कम किया जा सकता है काफ़ी स्तर तक। धार्मिक सभाओं का नियोजित प्रबंधन होना चाहिए। तो भारत ने चार राज्यों में आयोजित होने वाले कुंभ मेले के दौरान सफलतापूर्वक यह करके भी दिखाया है। खासकर इलाहाबाद में, प्रयागराज में देखें तो काफ़ी अच्छे से संपन्न हुआ। जनसंख्या का जो प्रेशर रहता था सड़कों पे और अन्य स्थानों पर, अक्सर भगदड़ मच जाती थी, लोग उसमें भी मारे जाते थे, लेकिन अब इतना बढ़िया प्रबंधन हुआ कि न लोग भूख से मरे, न प्यास से मरे और न दब कर मरे।
संवहनी विकास एक ऐसे दृष्टिकोण की मांग करता है जो भूवैज्ञानिक और पारिस्थितिकी दोनों दृष्टि से सुदृढ़ हो। भूवैज्ञानिकों की इसमें मदद ली जा सकती है, वो बता सकते हैं कि कहाँ पर परियोजना स्थापित होनी चाहिए, कहाँ नहीं। जहाँ पर खतरा है वहाँ पे परियोजना हटा करके, जहाँ पर खतरा कम से कम हो या न हो वहाँ पे परियोजना स्थापित हो, जिससे न सिर्फ स्थानीय समुदाय को भी लाभ हो, एक दीर्घकालीन लाभ हो, बल्कि लोग भी अपने आप को सुरक्षित महसूस करें। कुशल और व्यापक डेटा संग्रह। जुलाई 2022 में अमरनाथ मंदिर में अचानक आई बाढ़ बादल फटने के साथ शुरू हुई थी। बादल फटने से अत्यधिक तीव्र और अत्यधिक स्थानीय वर्षा हुई, जिसे हमारा स्वचालित मौसम स्टेशन नहीं पकड़ सका, तो इसके और ज़्यादा उन्नत करने की आवश्यकता है। संख्या का नियमन। अधिकांश विशेषज्ञ इस बात से सहमत हैं कि इलाके की क्षमता के अनुसार तीर्थयात्रियों की संख्या को विनियमित करना आवश्यक है। उदाहरण, भूटान द्वारा एक पर्यटन कर लागू किया जाता है और एक वर्ष में केवल एक निश्चित संख्या में पर्यटकों को अनुमति देता है ताकि नाजुक पर्यावरण को नुकसान न पहुंचे। तो इस तरह की बातें यहाँ भी की जा सकती हैं। इसके लिए पर्यटक वाहनों पर हरित कर लगाना एक अन्य उपाय हो सकता है। जागरूकता कार्यक्रम। अधिकारियों को विज्ञापनों और सार्वजनिक सेवा प्रसारकों के माध्यम से नियमित अद्यतन जानकारी प्रदान करने की आवश्यकता होती है, जो यात्रा में शामिल जोखिमों और खतरों को भी उजागर करती है। तो ये कुल मिलाकर के भक्ति और पर्यावरण में संतुलन स्थापित करना बहुत आवश्यक है। भक्त आएंगे, उनको आने के लिए मार्ग तो दिया जाए, लेकिन संतुलित रूप से दिया जाए, जो यहाँ पर उपाय बताए गए हैं इनको देखते हुए, क्योंकि न सिर्फ जो भक्त हैं उनकी भावनाओं को, उनका सम्मान करना, उनका आदर करना, उनको बनाए रखना जितना ज़रूरी है उतना ही ज़रूरी है। जो प्रकृति है, जो वास्तव में देवता है, जो हमारा भगवान है, जो ईश्वर है, उसको हम संतुलित बनाए रखें, उसको हम सुरक्षित रखें, संरक्षित रखें। वनों को हम यूं ही बढ़ने दें, नदियों को यूं ही बहने दें, ये इसके लिए भी ज़रूरी है कि हम इन उपायों को अपनाएं। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।